इस धाकट All-Rounder ने किया बांगलादेश के खिलाफ डेबियों जड़ चुका है 5 गेंदों में 5-6 के बांगलादेश के खिलाफ 3 मैचों की टीडट सीरीज का पहला मैच दिल्ली में खेला जा रहा है रविवार को खेले जा रहे मैच में भारत की तरफ से ओल राउंडर शीवम दूबे ने डेब्यू किया है शेवम भारत की तरफ से अंतराश्ट्रेट चीडट में डेब्यू करने वाले 82 वे खिलाडी है रोहित की अगवाई में टीम इंडिया में कई नए खिलाडी शामिल है इसमें एक खिलाडी है मुंबई के ओल राउंडर शीवम दूबे जिनहीं हाल दिक पांडिया के चोटिल होने के बाद टीम में जगह दी गई है मुंबई के युवा बल्लेबाज शिवम दूबे ने हाल ही में विजे हजारे ट्रॉफी में अपने दमदार प्रदर्शन से सभी का ध्यान अपनी ओर खीचा था शेवम दूबे ने विजय हडारे ट्रोफी में मुंबई के लिए खेलते हुए आठ मैचों में 88.50 के ओसत से 117 रन बनाए हैं इसमें पांच पारियों में उन्होंने एक शतक भी जड़ा, साथ ही उन्होंने निचले क्रम पर बल्ले बाजी करते हुए 15 छके भी जड़े हाला कि दूबे ने गेंद बाजी में कुछ खास प्रदर्शन नहीं किया और टूर्नमेंट पे मातर पांच विकेट ही हासिल किये लेकिन बावजूद इसके उनकी बाएं हाथ की बल्ले बाजी और निचले क्रम में ताबर तोर रन बनाने की प्रतिभाने चयन करताओं को उन पर सोचने के लिए मजबूर कर दिया शेवम पिछले साल तब चर्चा में आये थे जब उन्हें विराट की अगवाई वाली RCB ने पांच करोर रुपे की मूटी रकम में खरीदा था हाला कि वे तूर्ना में इंट में कुछ खास प्रभाव नहीं छोड़ पाए थे उससे पहले उन्होंने रंजी ट्रॉपी मैच में वडोद राके स्विनर सुअप निल्स इनके ओवर में पांच छक के जड़कर भी संसनी फैला दी थी